मारवाडी मीडी आप देख रहे हैं परदेश की दिन बर की कुछ बड़ी अपडेट्स पर एक नजर डालते हैं सुरुवात करते हैं पड़ी अपडेट के साथ राजस्तान में लंबे समय से मुख्य मंत्री गहलोत और सचिन पाइलेट के बीच चल रहे सियासे संग्राम पर विराम लगाने को लेकर कॉंग्रेस नेतरतव घंबीर हो गया है कॉंग्रेस की अंत्रिम अधेक्स सोनिया गांदी ने गहलोत और पाइलेट को दिल्ली बुला कर बात की है सुत्रों के अनुसार सचिन पाइलेट को कॉंग्रेस का राष्टिय माहसचिव बनाया जा सकता है माहसचिव रहते हुए पाइलेट उत्तर परदेस और पंजाब विधान सबा चुनाओ में पाइलेट परत्याक्सियों का चुनाओ परचार करेंगे सोनिया गांदी से मुलाकात के दोराने पाइलेट राष्टिय माहसचिव बनने को तयार तो हो गए हैं लेकिन उन्होंने राजस्तान में सक्री रहने की बात भी कही है सुत्रों के अनुसार सचिन पाइलेट ने सोनिया गांदी से कहा है कि वे पार्टी नेतरतों का निर्देश मानेंगे लेकिन राजस्तान में पहले की तरही सक्री रहेंगे राजस्तान की दूसरी बड़ी अप्टेट मुख्य मंत्री कहलोत ने हाली में दिल्ली लोटने के बाद संकेत ये थे कि राजस्तान में भी राज्य सरकार वेट घटाएगी लेकिन कब इस पर इस्तती सपष्ट नहीं है जिसका खामियाजा राजस्तान की लोगों को भुगत ना पड़ रहा है लगभग पूरे देश में पेट्रोल और टीजल सस्ता मिलने लगा है लेकिन राजस्तान के स्री गंगा नगर में पेट्रोल की कीमतें अब भी 116 रुपे पर्ति लिटर से ज्यादा है जो संबहुत है देश के किसी भी सहर में सबसे मेहंगा है इतना ही नहीं राजदानी जैपूर में भी 111 रुपे पर्ति लिटर से अधिक दाम पर पेट्रोल मिल रहा है मुख्यमंत्री गहलोत ने बयान जरूर दिया था कि राजस्तान में भी वेट कम होगा लेकिन अभी तक गहलोत सरकार पर्देश में वेट कम नहीं कर पाई है सरकार अपना खजाना भरने में लगी है चाय पर्देश की जनता मेहंगाई के बोस्तले दपती रहे अगली बड़ी अपडेट सोने और चांदी की कीमतों में आज यानी की 13 नौवंबर 2021 को भी रिकोर्ड तेजी जारी रही त्योहारी सीजन के बाद अब वेवाहिक खरीद परवान पर है वेवाहिक सीजन में इस बार फिर से गोल्ड 50,000 के पार पाउंच चुका है जैपुर साराफा कमेटी के और से जारी भावं के अनुसार 24 के रेट सोना 50,750 रुपे परती 10 गराम रहा वहीं जेवराती सोना 48,600 रुपे परती 10 गराम रहा वहीं राजदानी जैपुर में आज चांदी के भाव 79,000 रुपे परती किलो पहुच गए यही थी परतेश के आज की दिन भर की कुछ खास और बड़ी अपडेट्स मिलते हैं कल सुबह वाले वीडियो में राजस्तान की तमाम बड़ी खबरों के साथ वीडियो को लाइक करना बिलकुल ने भूलिएगा और अभी तक आपने चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो आज ही कर लीजिए सस्क्राइब करके पास में लगे बेल आइकन के निसान को भी धबा लीजिए ताकि अगले वीडियो की सुचना आपके पास सबसे पहले पहुचे धन्यवाद